नमस्कार दोस्तों आनलाइन जोतिश रिभाव चानल में आपका स्वागते दोस्तों आज मैं आपको जानकारी देने वालों आपके घर में जो जाड़ू रहता है उससे जुड़ी 10 बाते में आज आपको बताने वाला हूँ दोस्तो अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज सब्सक्राइब माई चाइनल सब्सक्राइब करते टाइम बेल का बटन दाबाना ना भोले क्योंकि मेरी जो नई वीडियो आती उसकी अपडेट आप तक पहुंचती रहेंगी दोस्तो यह जो चानल है जोतिश की जानकारी देने के लिए बनाया है जिसमें मैं आपको जोतिश शास्र हस्तर हेका शास्र कुंडली शास्र और निम्रोलाजी की पुरी जानकारी देने के कोशिश करूँगा इससे जुड़े जो तोटके रहते हैं, जो उपाय रहते हैं वो बताने के कोशिश करूँगा दोस्तों अगर आपको कुछ प्राब्लिम है, तो उसका भी सोलुषन देने का प्रयास मैं करूँगा आपको क्या करना है दोस्तों आपका problem comment box में जाके comment करना है उसका solution देने का प्रयास मैं जरूर करूँगा तो दोस्तों आपके घर में जाड़ु रहता है हर एक के घर में जाड़ु रहता है घर साप करने के लिए जाड़ु की जरूरत किलती है तो जाड़ु से जुड़ी कु जाडू के बारे में कि जो दस बाते हो जानकारी होने चाहिए आपको कब जाडू लगाना है कब नहीं लगाना है उससे जुड़ी और भी बाते हैं जो मैं आज के वीडियो में आपको बतानी जा रहा हूँ तो दोस्तो अंधेरा होने के बाद घर में जाडू लगाना अशु लेकर अपने आपको खड़ा देखता है तो यह सवभग्य का प्रतीक होता है दोस्तों घर में आपको उल्टा जाड़ू रखना अपस्यक माना जाता है जाड़ू को हमेशा सिधा रखना चाहिए उल्टा नहीं रखना चाहिए दोस्तो परिवार के किसी भी सदेश से के बाहर जाने के तुरंत आपको ज़ाडू नहीं लगाना है उसको अशुब माना जाता है दोस्तो अगर कोई व्यक्ति अपके घर से निकल जाता है यात्रा पर निकल जाता है तो उसको बहुत सारे कश्ट होते हैं इसलिए उनके जाने के एक या दो घंटे के बाद जाड़ो और पोछा करना चाहिए जाड़ो पर पर रखना अशुब माना जाता है इसका आर्थ लक्षमी घर की लक्षमी को ठोकर माना ऐसा मानता है तो जाड़ो पर कभी भी पर नहीं रखना चाहिए पर से उसको नहीं लोटना चाहिए दोस्तों अगर हम जाडू का अधर करते हैं तो यह महालक्षमी की प्रसनात का संकेत होता है दोस्तों अगर आप नया घर भवन जो बनाते हैं उसके पश्चा उसमें पुराना जाडू अगर ले जाते हैं तो ये अपशकून माना जाता है अशुब माना जाता है दोस्तों तो आपको नए घर में या भवन में नया ज़ाडू ले जाना चाहिए दोस्तो अगर घर में कोई छोटा बच्चा अगर अचानक जाडू लगाना चालू कर दे तो घर में महिमान आने का योग बनता है दोस्तो जाडू को हमेशा छिपा कर रखना चाहिए ऐसी जगह रखना चाहिए जहा जाडू हमें घर या बाहर के किसी सदस्यों को दिखाई नहीं देना चाहिए तो दोस्तो जाडू को हमेशा चिपा कर रखना चाहिए उसको ऐसी जगह रखना चाहिए जहा जो जाडू रहता है वो हमें भी या घर के बाहर के जो सदस्य रहते हैं उनको नहीं दिखाई देना चाहिए दोस्तो यह बात हमेशा धान रखे कि जाडू को कभी भी घर के बाहर अत्वा छत पर नहीं रखना चाहिए ऐसा करना अशुब माना जाता है और दोस्तो ऐसा करना घर में चोरी की वारदात होने का भय प्राउत्पन करता है तो आपको जाडू को घर से बाहर या छत पर नहीं रखना चाहिए दोस्तो जाडू हमेशा साफ स्वच्छ साफ सुदरी और साबुत होनी चाहिए तूटी पूटी अथवा आधी जाडू दारी द्रता बढ़ाती है जाडू को हमेशा छुपा कर रखना चाहिए तो जाडू हमेशा अच्छी शाबुत जाडू आप यूज करे उसको तूटी वी पूटी वी जाडू या अधी जाडू आपको नहीं यूज करनी है उससे आपको द्रता बढ़ती जाएगी दोस्तो जाडू को कभी भी मुख्यद्वार के आसपास नहीं रखना चाहिए इससे घर में नकारात्मग बढ़ती रहती है दोस्तो जाडू को कभी भी डंडे के रुप में नहीं यूज करना चाहिए इससे केवल कच्रा साप करने के लिए ही यूज करना चाहिए किसी भी जानवर को जाड़ू से नहीं मरना चाहिए यह अशूब माना जाता है तो दोस्तो इसी प्रकार जाड़ू का एक महतपूर पूर्नस्तान हमारे घर में है अगर आप इस नियम का पालंग करेंगे आपको जो यह नियम बताए है तो लक्षमी जी आप पे प्रसन्न होगी आपको कुछ प्राब्लेम नहीं आएंगे घर के अंदर सुक शंबूत दि रहेंगी अच्छा जिवन आप बितीत कर सकते है दोस्तो अगर आपको मेरे दीवी जानकारी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें थैंक्यू फर वाचिंग माई वीडियो